नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Utkarsh Singh और आप देख रहे हैं the knowledge curator. Pistol shrimp एक जलीय प्राणी है जिसे हम Snapping Shrimp या alpheid shrimp भी कहते हैं और shrimp मतलब jhinga होता है। तो इस तरह Pistol Shrimp हुआ पिस्टल jhinga. ये पिस्टल jhinga बेहद तेज़ आवाज़ पैदा करके अपना शिकार करता है। इस वीडियो में हम झींगे के शिकार करने की पूरी प्रक्रिया के बारे में जानेंगे। पिस्टल jhinga एक अनूठा प्राणी है जिसकी लंबाई 3 से 5 सेंटीमीटर और वजन 25 ग्राम तक होता है। यह अपने अनुपातहीन बड़े पंजे के लिए विशिष्ट है जो झींगे के शरीर की आधी लंबाई से भी बड़ा होता है। अपने छोटे आकार के बावजूद यह अपने पंजे को 97 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से हिला सकता है। यह पंजा शरीर के दाएं या बाएं किसी भी भुजा पर हो सकता है। ये jhinga तेज आवाज़ उत्पन्न करने के लिए अपने बड़े पंजे, जिसे स्नैपिंग क्लॉ कहते हैं, का सहारा लेता है। स्नैपिंग क्लॉ को आप हिंदी में तड़कने वाला पंजा कह सकते हैं। ये अपने पंजे के विशेष डिजाइन की वजह से तेज आवाज़ उत्पन्न कर पाता है। इसके पंजे की संरचना आप तस्वीर में देख रहे होंगे। इसके दो प्रमुख हिस्से हैं, पहला है प्लंजर और दूसरा है कैविटी। हम प्लंजर और कैविटी का मतलब जान लेते हैं। प्लंजर उपलब्ध वॉल्यूम में यानी उपलब्ध आयतन में खुद के वॉल्यूम से डिस्प्लेसमेंट करके द्रव्य के प्रेशर को बढ़ा देता है और किसी द्रव्यमान या छेद में खाली स्थान को हम कैविटी कहते हैं। झींगे की स्थिति में प्लंजर वाला हिस्सा 90 डिग्री घूमकर पीछे की ओर जाता है और इसी दौरान कैविटी वाले हिस्से में समुद्री पानी भर जाता है। तभी ये jhinga बेहद तेज़ रफ्तार से प्लंजर को पूर्ववत स्थिति में लाता है, जिससे कैविटी में भरा हुआ पानी एक्सेलरेट होते हुए बाहर की ओर निकलता है और हाई वेलोसिटी वाटर जेट का रूप धारण कर लेता है, जिसकी रफ्तार 90 किलोमीटर प्रति घंटा होती है और प्रेशर 80 किलोपास्कल होता है। यह वाटर जेट बाहर की ओर निकलते हुए आगे बढ़ता है और इस वाटर जेट के टेंसाइल फोर्स की वजह से लो प्रेशर एरिया जनरेट हो जाता है, लो प्रेशर एरिया पैदा हो जाता है, जिससे वैक्यूम लिए हुए बबल यानी बुलबुला बनता है, जिसे कैविटेशन बबल कहते हैं। कैविटेशन बबल बनने की घटना बर्नौली थ्योरम पर आधारित है, जिसके अनुसार अगर किसी फ्लूइड के बहने की गति बढ़ेगी तो प्रेशर घट जाएगा। लो प्रेशर होने की वजह से पानी प्रेशर वेव के पिछले हिस्से में आवाज़ की गति से भी ज़्यादा रफ्तार से कैविटेशन बबल यानी लो प्रेशर एरिया की ओर बढ़ता है, जिससे भारी मात्रा में ऊर्जा उत्पन्न होती है। ऊर्जा उत्पन्न होने की इस घटना को सामान्यतः एविएशन इफेक्ट के नाम से जाना जाता है। भारी मात्रा में ऊर्जा उत्पन्न होने से तापमान 4800 डिग्री सेल्सियस से लेकर 48,000 डिग्री सेल्सियस तक हो सकता है, जो कि सूर्य की सतह के तापमान से भी ज़्यादा है। साथ ही अत्यधिक दबाव पैदा होता है और प्लाज्मा आर्क उत्पन्न हो जाता है, जिसके बाद एक और कंप्रेशन होता है और कैविटेशन बबल तीव्रता से फूट जाता है, अर्थात इम्प्लोजन हो जाता है। बबल फूटने के समय पर प्रकाश का तीव्र चमक उत्सर्जित होता है, जिसे श्रिम्पोलोल्यूमिनेसेंस नाम दिया गया है। ऐसा इसलिए क्योंकि ऐसी ही एक सदृश घटना है जिसे सोलोलुमिनेसेंस कहते हैं, जिसमें अल्ट्रासाउंड की वजह से इम्प्लोडिंग बबल से प्रकाश उत्पन्न होता है। श्रिम्पोलोलुमिनेसेंस यानी झींगे द्वारा उत्पन्न प्रकाश सिर्फ 100 पिको सेकेंड तक ही रहता है। यह प्रकाश उत्सर्जित होने के साथ ही 218 डेसिबल का तेज आवाज़ उत्पन्न होता है। आवाज़ उत्पन्न होने की प्रक्रिया कैविटेशन इफेक्ट के अंतर्गत आती है। यह आवाज़ बंदूक से निकली गोली और रॉकेट लॉन्च की आवाज़ से भी तेज है। आप डेसिबल चार्ट में तुलनात्मक अध्ययन देख सकते हैं। इस तेज आवाज़ हाई इंटेंसिटी साउंड की वजह से पानी में हाई प्रेशर पल्स अथवा शॉकवेव उत्पन्न हो जाता है। इस वजह से पिस्टल झींगे का जो शिकार होता है वो मर जाता है या अचेत हो जाता है। इस वीडियो में इतना ही। The knowledge curator से जुड़ने के लिए आपका धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।